Guys, welcome back to my channel Aarnadeep. और आज हम बनाने वाले हैं Chowmein, वो भी स्ट्रीट फूड स्टाइल में। लेकिन बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही इजी रेसिपी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। मैंने यहाँ पे Chowmein को नमक डालकर उबाल लिया था। नमक डाल के इसमें मैंने तेल नहीं डाला है, सिर्फ नमक डाल के उबाला है। और उबलने के बाद इसको मैंने अच्छे से ठंडे पानी से धो लिया है और थोड़ा सा एक चम्मच तेल इसमें मिला दिया है ठंडा करने के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले हम तेल में वेजेस को पका लेंगे।
को बनाना।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे चॉप की हुई गाजर ली थी, ये पक चुकी है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ उसमें अनियन और कैप्सिकम। आप किसी भी तरीके की वेजेस चॉप कर सकते हैं, साथ ही इसमें कोई भी वेजेस आप डाल सकते हैं। आप चाहे तो इसमें बंद गोभी भी डाल सकते हैं, आप आपकी अपनी चॉइस है। हमारी सब्जियां जो है वो अच्छे से पक चुकी हैं, सभी सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो यहाँ मैं डाल दूँगी एक हरी मिर्च। आप इसमें चाहे तो ग्रीन चिली ऐड कर सकते हैं अगर आप बहुत स्पाइसी खाना पसंद करते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी सिर्फ एक ग्रीन चिली, क्योंकि बच्चे भी खाएंगे इसलिए मैं ज़्यादा चिली ऐड नहीं कर रही हूँ। तो यहाँ पे गई है एक ग्रीन चिली। और यहाँ देखिए हमारी सब्जियाँ जो वो अच्छे से पक चुकी हैं, सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो अब इनको मैं कर दूँगी साइड में थोड़ा सा, ताकि तेल बाहर आ जाए, और उसमें मैं लाल मिर्च डाल के ऐड करूँगी। तो यहाँ देखिए थोड़ा सा तेल निकल चुका है इसमें बाहर। इसमें मैंने डाला है इसमें एक चम्मच के करीब लाल मिर्च, और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। इसी में साथ में हम डाल देंगे अब Chowmein. तो Chowmein अच्छे से इस तरह से देखिए लच्छेदार बिल्कुल अलग अलग है, क्योंकि हमने इसलिए बिल्कुल अलग अलग है। जब इसमें हम एक चम्मच तेल मिलाया था Chowmein के अंदर, तो इसको अगर आप पूरा दिन भी रखेंगे तो भी ये स्टिक नहीं होगी आपस में, ऐसे ही खिली खिली रहेगी। तो यहाँ हम डाल चुके हैं Chowmein, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद बारी आएगी विनेगर और सोया सॉस की। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर दिया हमने Chowmein को। अब चलिए डालते हैं विनेगर और सॉस को। तो यहाँ पर मैं लूँगी 2 टेबल स्पून के करीब, और डार्क चाहिए तो आप थोड़े से और सोया सॉस बढ़ा सकते हैं। इसके बाद मैं डालूँगी इसमें 2 टेबल स्पून के करीब विनेगर। ये विनेगर का कलर थोड़ा ब्राउन है क्योंकि ये होममेड विनेगर है, आप वाइट वाला विनेगर यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अब अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसको हम जो पकाएंगे फुल गैस पे करेंगे इसको। जो मार्केट का Chowmein होता है वो आपने देखा वो फुल गैस पे उसको पकाते हैं। तो यहाँ पे मैंने साथ ही ऐड कर दिया नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। मैंने यहाँ पे 1 स्पून नमक डाला है और इसको अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। आपको 2-3 मिनट तक टॉस करते हुए पकाना है। इसे 2 स्पैचुला से आप इस तरीके से इसको टॉस करते रहें। सिर्फ 2-3 मिनट लगेंगे इसको पकाने में। इस तरह से इसको फुल गैस पे आपको इस तरीके से टॉस करना है। ये हमारी जो Chowmein है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगी। इसको लगभग आपको 10 मिनट लगेंगे पूरा Chowmein का प्रोसेस बनाने में। तो ये हमारी जो Chowmein है वो बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। सिंपल सी Chowmein की रेसिपी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियोस को लाइक करें और साइड में आपको 2 वीडियोस और दिख रहे होंगे तो आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। Thanks for watching.